हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग? I wish you all a very warm welcome to this session of Unacademy NEET live daily. Unacademy Bharat का अपना एजुकेशनल चैनल अनअकैडमी, जिसे इस मुकाम पे पहुंचाया है आप लोगों ने। स्क्रीन पे नजर डालना चाहूंगा कौन-कौन राजा बेटा एंड राजा बेटियां हमारे साथ जुड़ चुके हैं जी इस समय। गुलनाज हैं, करिश्मा, अभिनय, पुनीता, अंकिता, अनिर्बन, संदीप, दीपक जायसवाल, राजा राम, उमर फारूक, सचिन, चिन्मय, तौसीफ, वाहिद, विकास, Bushra, Deepak Singh, Rahmat, Anushka, Surabhi, Rishabh. Great, wonderful, nice to see you all. आज animal kingdom का फाइनली क्लाइमैक्स करने वाले हैं जी हम। इतने समय से animal kingdom शुरू किया हुआ है, फाइलम पॉरीफेरा से लेकर के सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ते हम फाइलम पॉरीफेरा के बाद phylum Cnidaria, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Urochordata, Cephalochordata, Cyclostomata. उसके बाद cartilaginous fishes, bony fishes, amphibians, reptiles, birds and फिर आज फाइनली mammals. देख पा रहे हैं? <laughs> शेर, डर लग रहा है आपको जी शेर से? नहीं? <laughs> इसी तरह से आपको भी शेर बनना है एकदम, राइट? नीट वाले एग्जाम के दिन ऐसे ही एकदम से नीट में अपनी सीट हासिल कर लेनी है। सो ये ताकत और ये फुर्ती भी होनी चाहिए। ये खेल सिर्फ आपके नॉलेज का नहीं है, इस खेल में बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व हैं। टाइम मैनेज कैसे करते हैं आप, प्रिसीशन, एक्यूरेसी, स्वयं को एडवर्स सर्कमस्टेंसेस में कैसे संभाल सकते हैं, कैलकुलेट करते हुए दो क्वेश्चंस गलत हो गए तो किस तरह से अपना संयम बनाए रखना है कि बाकी का पेपर खराब ना हो जाए। सो, बहुत सारी चीजों का प्रयोग होगा जी इसमें, और ये सारी बातें आपको मैं सिखाऊंगा जैसे आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। रियली नाइस टू सी 211 से ज्यादा लोग जुड़ चुके हैं। चलिए जी, मैं आपका अपना डॉक्टर सचिन कपूर और आप मेरे अपने प्रभात, तौसीफ, कावेरी, जमाल, डॉली, अदिति, ज्योति, अल्फाज, कृष्णा, रहमत, रूही। चलिए जी, सो नाम आप जानते हैं doctor Sachin Kapoor with MPhil and PhD and more than 20 years of teaching experience. बहुत बेहतरीन रैंक्स प्रोड्यूस करे हैं जी। All India rank 1 in AIIMS, all India rank 1 AIPMT, all India rank 1 in DPMT। आप ही जैसे बच्चे हैं जो बेहतरीन रैंक्स लाते हैं, बस सही मार्गदर्शन की जरूरत होती है। जिस चैनल पे आप हमारे साथ हैं आपको सही और बेहतरीन मार्गदर्शन यहाँ पे मिलेगा। बस जो आपसे कहते हैं वो फॉलो करते रहिए। टेलीग्राम का ये ऐप अपने सेलफोन में जरूर इंस्टॉल कर लीजिए और एक बहुत अच्छा फीचर लेकर के आए हैं हम आपके लिए, दैट इज नीट मोबाइल, है ना। ये नीट मोबाइल बहुत ही बेहतरीन फीचर है। इसमें क्या है कि आपको अपने फोन के ब्राउजर में tinyurl.com/neetmobile, स्पेलिंग में गड़बड़ मत करना, ये टाइप करना है। आपके सामने मेरे जितने भी लेक्चर्स हैं पूरे के पूरे खुल जाएंगे। एक पूरा इंडेक्स, एक पूरा फ्लो चार्ट बना हुआ आपको मिल जाएगा।
एनिमल टिश्यू का lecture 1, lecture 2, 3, 4, जहां पे प्ले पे क्लिक करेंगे सीधा आपको वो यूट्यूब के लिंक पे ले जाएगा। The same goes for the physics, chemistry and biology, uh, of the class 12th standard also, right मेरे बच्चे। प्लस का हमारा ये प्लेटफॉर्म जो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म हमने डिजाइन किया है, इस, अ, चैप्टर, अ, इस प्लेटफॉर्म को जरूर एक्सप्लोर कर लीजिए। ओके जी, लाइव प्लस क्लासेस हैं, उसके बाद टेस्ट सीरीज हैं, यहाँ पे डाउट क्लियरिंग sessions हैं, आप अपने फेवरेट एजुकेटर्स से पढ़ते हैं अपने समय के अनुसार, राइट जी। अलग-अलग एजुकेटर्स के कोर्सेज चल रहे हैं वहां पे, मेरे भी कोर्सेज हैं, आप देख सकते हैं प्लस का प्लेटफॉर्म एक्सप्लोर करके। जो बच्चे नीट 2020 दे रहे हैं वो हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। 3 महीने का क्रैश कोर्स अनअकैडमी का लर्निंग ऐप आप इंस्टॉल कीजिए, उसके बाद आप प्लस वाले सेक्शन में जाएंगे, उसके बाद आप नीट कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे and get subscription, right. Depending upon कि क्या आप क्लास 10th में हैं अभी तो आपको 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेना है, आप क्लास 11th में हैं अभी आपके एग्जाम होने वाले होंगे थोड़े दिनों में, कुछ बच्चों के फरवरी में है, कुछ बच्चों के मार्च में है, तो आपको 1 ईयर सब्सक्रिप्शन लेना है। जल्द से जल्द ले लीजिए, हमारा 1 ईयर कोर्स भी शुरू हो रहा है 3 फरवरी से। सब्सक्रिप्शन आप पहले भी ले सकते हैं 3 फरवरी से, बिकॉज ऑलरेडी जो बैचेस चल रहे हैं आप उनमें बैठ के आप अपना क्लास 11th का सिलेबस रिवाइज कर सकते हैं। आपको क्लास 11th का कोई भी टॉपिक पढ़ना है, मोस्ट वेलकम, आप पढ़िए मुझसे। कोड यूज करिएगा ध्यान रख के, सचिन लाइव, ये वाला कोड इस्तेमाल करने से आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं जी सचिन लाइव, और आपको फीस में भी डिस्काउंट मिलता है 10%, फेवरेट एजुकेटर से पढ़ने का मौका भी। चलिए जी, वार्म अप सेशन हो चुका है, अब आगे बढ़ते हैं। निहारिका, गुलनाज, युक्ता, फैजान, अरिंधम, मौसीन, ब्यूरी यादव, संकेत, वैभवी, सुमन, ऋषिकेश, जमाल, जमाल, चिन्मय, कैसे हैं जी आप? आशीष बढ़िया एकदम। चलो जी, सो शुरू कर रहा हूं जी class mammalia, प्यारी सी कोटेशन के साथ। कोटेशन मैं जरूर शेयर करता हूं आपके साथ। देखो <clears throat> आज के पास, अ, लिए क्या है मेरे पास, optimism is the faith that leads to achievement. Positive रहिए, ऑप्टिमिस्टिक रहिए, राइट, तो अचीवमेंट तो होगी होगी, सफलता आपको मिलेगी मिलेगी। चलो मेरे राजा बेटा, देखो मेरे को बड़े पसंद आते हैं ये ब्यूटीफुल से जानवर। देखो बिल्ली भी कितनी खूबसूरत है और शेर भी। अब दोनों को एक साथ क्यों दिखाया गया भाई? कार्निवोरा को बिलोंग करते हैं दोनों ही कार्निवोरस। <laughs> बिल्ली मौसी भी कहते हैं ना हम। सो कहीं ना कहीं जो है बिल्ली भी काफी बुद्धिमान होती है। कई चीजें जो आपने बचपन में कहानियां सुनी होंगी कि भाई शेर को सिखाई थी बिल्ली ने, एक बात बिल्ली ने शेर को नहीं सिखाई थी, पेड़ पे चढ़ना। सुनिए किसी ने कहानी है बचपन में? <laughs> ग्रेट, वंडरफुल जी। So you have cats which is a carnivore, you have the lions and the tigers and the leopards and cheetahs which are also carnivores. Let's start with class Mammalia. Study of mammals is mammalogy. Mammals variety of habitats में पाए जाते हैं। ठंडी ठंडी जगह में भी पोलर बियर भी देखने को मिलते हैं भाई। डेजर्ट में रहने वाले mammals भी हैं, कंगारू, रैट जैसे डाइपोडोमास स्पेक्टाबिलिस जो कभी जिंदगी में पानी नहीं पीता, कैमल जो बिना पानी पिए रेगिस्तान में दो हफ्ते तक रह सकता है। घने जंगलों में भी पाए जाते हैं, गहरे समंदर में भी पाए जाते हैं। So mammals they exploit variety of habitats. याद रखिएगा class mammalia warm blooded animals हैं, शरीर पे बाल होते हैं। mammals का ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है। हेयर क्लैड मतलब बालों से ढका हुआ शरीर है। टेरेस्ट्रियल हैं, जमीन पे रहने वाले हैं, पानी में रहने वाले भी हैं। वेल्स, डॉल्फिन्स, सिटेसियंस जो हैं, देन सी काउज, पोर्पोइसेस, ये पानी में हैं। लंग्स के जरिए सांस लेते हैं, इसलिए हमने एयर ब्रीदिंग कहा है। वार्म ब्लडेड है, बॉडी टेम्परेचर फिक्स रहता है। हमने birds और mammals दो ग्रुप्स ऐसे पढ़े हैं जो वार्म ब्लडेड है। ज्यादातर mammals तो विविपैरस हैं, they give birth to young ones, लेकिन हम पढ़ेंगे कि कुछ mammals ऐसे भी हैं जो अंडे देते हैं, ओविपैरस हैं। डक बिल प्लेटिपस आपने पढ़ा है, ऑर्निथोरिंकस, टेकीग्लॉसस और इकिडना और द स्पाइनी एंटीटर जो कि ऑस्ट्रेलिया एंड नियर बाय आइलैंड्स में पाए जाते हैं, अंडे देने वाले mammals जिनको प्रोटोथीरियंस भी कहते हैं। ओके जी, अगला point, they occur in all sorts of habitats. Polar regions में है, मैंने पोलर बियर की फोटो लगा दी आपके लिए। घने जंगलों में भी है, डेजर्ट्स में भी है, समंदर में भी है, हवा में उड़ने वाले भी तो हैं, बैट्स, चमगादड़ जो हैं उड़ते भी तो हैं हवा में, राइट। आपको पता है हम क्या देते हैं, बैट्स आर ब्लाइंड, ये गलत है, bats are not blind. Bats they have very poor eyesight, उनकी जो नजर है बड़ी कमजोर होती है। They have a mechanism to produce ultrasonic sound waves, वो अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स टकरा के वापस लौटती हैं और वो उसे सुन भी सकते हैं। They can produce and hear ultrasonic sound waves. कई बैट स्पीशीज तो एक लाख हर्ट्ज से भी ज्यादा की साउंड वेव्स जो है फ्रीक्वेंसी वाली बना लेते हैं। सो, जब साउंड की वेव्स लौटती हैं वापस उनके कानों में, इकोलोकेशन एक मैकेनिज्म होता है उनके पास, वो डिस्टेंस का अंदाजा लगा लेते हैं बैट्स उससे। हवा में उड़ने वाले बैट पानी के अंदर तैरती हुई मछली को भी एक्यूरेटली झपट्टा मार के पकड़ सकते हैं, पता होनी चाहिए बात आपको। Mammals show great diversity in habitat and include burrowing mammals हैं, बिल में रहने वाले, दौड़ने वाले, पेड़ों पे चढ़ने वाले, पेड़ों पे रहने वाले, आर्बोरियल हवा में उड़ने वाले, पानी में तैरने वाले, भाई वैरायटी ऑफ हैबिटेट्स हैं। ये बात क्लियर हो गई मेरे राजा बेटा। चलो जी अगला पॉइंट, टेम्परेचर को लेकर जिक्र करते हैं। mammals वार्म ब्लडेड होते हैं। वार्म ब्लडेड एनिमल्स को होमियोथर्मल या एंडोथर्मल एनिमल्स कहा जाता है। So the body temperature is regulated, they are homeothermal. This gives them a high rate of metabolism and makes them active, right ji. Mammals में हाई रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म है। यहां पे हमने आपको पानी में एक तैरने वाला मैमल दिखा दिया। यहाँ पे वेल्स हैं या डॉल्फिन्स हैं, बच्चे चाहे ये पानी के अंदर भी रहते हैं लेकिन इनको सांस लेने के लिए पानी के सरफेस पे ऊपर आना पड़ता है, अपने लंग्स में हवा भर के फिर ये नीचे चले जाते हैं। इनमें खास तरह की एडेप्टेशंस होती हैं कि कैसे ये पानी के नीचे सांस रोक के इतने लंबे समय तक रह सकते हैं, उनका जिक्र करेंगे अभी आपके साथ। घोड़ा दौड़ता हुआ दिख रहा है आपको भाई, घोड़े का जुआलॉजिकल नेम चलिए देखते हैं कितने बच्चे मुझे बता सकते हैं। एनसीईआरटी में मेंशन्ड है हॉर्स का जुआलॉजिकल नेम। साढ़े तीन सौ के करीब बच्चे जुड़े हुए हैं हमारे साथ। Can we have 350 likes also? आज की लाइक्स का टारगेट भी हमारा 500 है।
हाँ जी, Sandeep Kumar Sharma ji, we have Abhinav, we have Yukta, we have cyber celebrity, okay, then, uh, <laughs> great Pawan, <laughs> next क्या है जी, असरा, संदीप, अनुष्का, आनम कुरैशी। मैं हाँ, इकोस ठीक कहा है, कमरान ने ठीक दिया है, बिल्कुल जवाब सही कहा है जी आपने। इकोस और भी कई बच्चों ने कहा है, युक्ता ने ऑर्डर भी बता दिया है, पेरिसोडेक्टाइला। रमेश अभी थोड़ी देर में जिक्र करूंगा आपके साथ पेरिसोडेक्टाइला ऑर्डर का। बॉडी जो है वो डिविजिबल होती है, इनमें हेड है, नेक है, ट्रंक है एंड टेल है। ओके, सिलोम, अगर बॉडी कैविटी का जिक्र करें तो हार्ट के चारों तरफ पेरिकार्डियल कैविटी है, लंग्स में प्लूरल कैविटीज हैं दोनों में, right and left, and abdominal cavities for the remaining viscera. तो सिलोम ट्रू सिलोमेट एनिमल्स हैं ऑब्वियसली। आप, अ, क्या पहचान सकते हैं आप ये कौन सा मैमल दिखाया गया है यहाँ पे? अपेंडेजेस का जिक्र हो रहा है, पेंटाडेक्टाइल लिम्स होती हैं इनमें भाई, पांच उंगलियां हैं, पेंटाडेक्टाइल लिम्स है हमारे पास। There are variously adapted for walking and running, jumping, climbing, burrowing, swimming, flying. पांच टोज भी हैं। आप, अ, मुझे बताइए जल्दी से पहचान के कि आपको ये कौन सा मैमल नजर आ रहा है यहां पर। ज्योति, आयान, बुशरा, तौसीफ, अंकित, शिल्पा, वाहिद, संदीप, स्नेहा, जगदीश, खुशी, अभिजीत। स्लॉथ बिल्कुल सही कहा, रुद्रा ने सही कहा है, वेरी गुड। अनन्या ने भी ठीक बोला है, Ayan you are also right. Lemur नहीं है ये Sanket, it is sloth. Sloth, we have nearly 400 people. ज्यादा लोगों को लिंक आगे फॉरवर्ड कीजिए, मजा आएगा जितने ज्यादा लोग जुड़े होंगे हमारे साथ। तो ये स्लॉथ है, है ना। स्लॉथ जो होता है वो सबसे स्लगिश मैमल कहलाता है। इतना स्लगिश मतलब एकदम निठल्ले, भाई पड़े रहते हैं, ये चलते फिरते नहीं है, इतनी देर तक पड़े रहेंगे एक ही जगह पे, इनके शरीर पे एल्गी फंजाई भी उग जाएंगे तो इनको कोई परवाह नहीं है। There is two toed sloth and there is three toed sloth also. ठीक है जी, चलिए ये नाखून दिख रहे हैं कितने बड़े बड़े हैं स्लॉथ के। आगे बढ़ते हैं जी, आ, हमारे बहुत ही करीबी रिश्तेदार जो हैं, नजदीकी रिश्तेदार, प्राइमेट्स हमारा ग्रुप है या प्राइमेटा ऑर्डर है जिसमें ह्यूमंस, एप्स एंड मंकीज आते हैं। एप्स का जब हम जिक्र करते हैं आप जानते हैं गोरिल्ला, चिंपैंजी, ओरंगुटन, ये सब आते हैं एप्स में। ग्रेट एप्स हैं, gibbon is also an ape, only ape found in India. Mammals की चमड़ी की अगर हम बात करें, स्किन का जिक्र करते हैं, स्किन ग्लैंड्यूलर है। याद कीजिए birds के केस में हमने पढ़ा था स्किन ड्राई होती है, birds में ग्लैंड्स नहीं होते। यूरोपाइजियल ग्लैंड मैंने एक बताया था birds में है। सो mammals की स्किन में ग्लैंड्स होती हैं और उनके शरीर पे बाल भी होते हैं। मैक्सिमम mammals तो ऐसे हैं जिनके शरीर पे बाल हैं। यहां बहुत ज्यादा बाल आपको नजर आ रहे हैं, राइट। जैसे जैसे ह्यूमन इवोल्यूशन हुआ है, इंसान के शरीर पे कम बाल हो गए हैं। और कई mammals ऐसे हैं जिनमें बॉडी नियरली हेयरलेस है। अगर हम एक्वेटिक mammals की बात करें, जैसे हम वेल डॉल्फिन की बात करें, तो स्किन पे बाल बहुत ही कम होते हैं, ना के बराबर हैं उनमें। ओके जी, शरीर पे बाल हैं और कई mammals ऐसे होते हैं बेटा जिनमें ना चमड़ी के नीचे एक फैट की बहुत मोटी लेयर होती है जिसको हम ब्लबर कहते हैं। सो ब्लबर जो है, what is this? Thick layer of subcutaneous fat, aquatic mammals में है और इंसुलेशन का काम करती है। और ये ब्लबर जो होती है ना, it acts as reserve source of water. Aquatic mammal, marine mammals जो होते हैं ना, समंदर में रहते हैं पर समंदर का पानी पी नहीं सकते क्योंकि उनके पास सॉल्ट ग्लैंड्स नहीं होती। अगर वो समंदर का पानी पी लेंगे तो वो मर जाएंगे। सो इसलिए उनके पास ब्लबर है, thick layer of subcutaneous fat. By metabolizing fats they produce water. This blubber also provides buoyancy, पानी में तैरते रहने के लिए बॉयंट भी बनाती है बॉडी को। Nice to see 451 people. We have a target of 500 likes just because of you. Lecture पसंद आ रहा है आपको, वीडियोस एनिमेशंस अच्छे लग रहे हैं, सो आपके प्यारे प्यारे लाइक्स एनर्जी की फॉर्म में मुझ तक पहुंचने चाहिए। mammals की स्किन का जिक्र कर रहा हूं। स्किन में मल्टी सेलुलर ग्लैंड्स हैं, हमारे पास स्वेट ग्लैंड्स हैं, पसीना बनाने वाली। स्वेट ग्लैंड्स को सुडोरिफेरस ग्लैंड्स भी कहते हैं। ऑयल सिक्रीट होता है, सिबेशियस ग्लैंड्स हैं, चमड़ी को मॉइस्ट बना के रखने के लिए, स्मूथ बना के रखने के लिए। वैक्स हमारे ईयर में, ईयर प्रोड्यूसिंग, जो वैक्स प्रोड्यूसिंग ग्लैंड्स हैं, cerumen glands, milk, mammary glands है mammals में। बड़ा ही यूनिक फीचर है mammals का, ये एक ऐसा फीचर है जो सभी mammals में पाया जाता है। कई बार ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, राजा बेटा एक ऐसा एक्सक्लूसिव फीचर बताइए जो सभी mammals में प्रेजेंट है। That is mammary glands, right, the production of milk. Okay, sweat produced by sweat glands, it helps in thermoregulation. Now sweat glands का पर्पस क्या है? जब भाई पसीना आएगा और वो स्वेट इवेपोरेट करेगा तो थर्मोरेगुलेशन है, एक तरह से कूलिंग इफेक्ट दे रहा है। Evaporation of the sweat gives you a cooling effect, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, mammals के एंडोस्केलेटन का जिक्र करते हैं। हड्डियां हैं, बोनी है, राइट जी, और स्कल डाइकॉन्डाइलिक होता है। ह्यूमंस का भी आप याद कीजिए, स्कल डाइकॉन्डाइलिक बताया था ना। ऑक्सीपिटल बोन जो है इसमें दो ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स होते हैं। एटलस वर्टिब्रा है सबसे पहला जिसके ऊपर स्कल टिका हुआ है, right. First is atlas and second is axis. गर्दन वाले रीजन में mammals में कितने वर्टिब्रा होते हैं? अच्छा बताइए मुझे जल्दी से, अभी मैं स्क्रीन पे नजर डालूंगा। मेरा सवाल ये है कि mammals में सर्वाइकल रीजन में, गर्दन में कितने वर्टिब्राज प्रेजेंट होते हैं? हमने ह्यूमंस में जब स्केलेटन पढ़ा था तो आपको ये बात बताई थी। हाँ जी, 3 मंथ्स में क्रैश कोर्स में सिलेबस कंप्लीट होगा। आप देर मत कीजिए, आपको जल्द से जल्द अगर ज्वाइन करना है सचिन लाइव कोड यूज करके आप हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। क्रिस्टल क्लियर दीपक जी कह रहे हैं। हाँ जी, मैंने आपसे क्या पूछा है, जवाब दीजिए। 7 कहा है संदीप ने, बिल्कुल सही कहा है। वंशिका ने 7 कहा है, तौसीफ ने 7 कहा है, राइट जी। So mammals they have 7 cervical vertebra neck region में जो है। कुछ एक्सेप्शंस हैं, अभी हम आगे देखेंगे।
स्कल डाइकोंडाइलिक है राजा बेटा, याद रखना। लोअर जॉ में सिंगल बोन है, डेंट्री जिसे कहते हैं, और जॉ जो है वो उनका बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही मजबूत है। आप देख पा रहे हैं कितने बड़े-बड़े कैनाइन टीथ आपको यहां पे दिख रहे हैं इस कार्निवोरस जानवर में। Neck mostly contains seven cervical vertebrae, important है ये बात, this can be framed as a question. यहां पे मैंने जिराफ की फोटो क्यों दिखाई है बेटा? जो, अ, जिराफ है ना, इसकी गर्दन सबसे लंबी होती है। Giraffe has the longest neck, giraffe has longest oesophagus also. Giraffe is a totally silent mammal. Giraffe generally कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं, राइट। सर्टन स्पेशल कंडीशंस में ही ब्रीडिंग सीजन के टाइम पे कुछ हल्के फुल्के नॉइसेस करते हैं, otherwise it is a totally silent mammal. Giraffe की जुबान भी बड़ी लंबी होती है, वो पेड़ों की टहनियों के चारों तरफ लपेट के पेड़ों की पत्तियां खाते हैं। Tongue is long and it can be used like a limb also, tongue को प्रीहेंसाइल कह देते हैं। जिराफ की गर्दन में भी सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा है। The neck of giraffe is long because of increase in length of individual vertebra. Number of vertebra seven ही रहता है। कुछ mammals एक्सेप्शन है जहां पे सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा नहीं होते, सी काउज हो गई जैसे उनमें, राइट। इसके अलावा two toed sloth, three toed sloth, great ant eater, tamandua tetradactyla, इनमें सर्वाइकल वर्टिब्रा वेरी कर जाते हैं, किसी में छह है, किसी में आठ है। Otherwise in general seven cervical vertebra ही होते हैं। क्लियर है राजा बेटा, राइट? अभिनव जी ठीक है, बिल्कुल। अनन्या ने कहा है कि क्वेश्चन पूछा गया हुआ है। अनन्या बिल्कुल ठीक बात है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना, वहां पे क्वेश्चन आपको मिलेगा। Neck of giraffe is long because of, the reason is increase in length of individual vertebrae. Number सात ही होता है वर्टिब्रा का। पहले दो वर्टिब्रा एटलस एंड एक्सिस हैं और वो गर्दन की मूवमेंट देते हैं। एटलस और एक्सिस दोनों वर्टिब्रा से आप फैमिलियर हैं। सैक्रल वर्टिब्रे फ्यूज कर जाते हैं और सिन सैक्रम बनता है। ह्यूमंस के केस में जो लास्ट रीजन के वर्टिब्रा हैं, टेल रीजन के कोकाइजियल वर्टिब्रा फ्यूज्ड हैं, सिन सैक्रम भी फॉर्म्ड है, सैक्रम जिसे बोल देते हैं। Long bones have Haversian canals, this is important. Haversian canals हमने फीचर पढ़ा था बोन्स का, राइट। बोन का ट्रांसवर्स सेक्शन आपको दिखाया था। बोन में सचार सबसे बाहर पेरियोस्टियम होता है, सबसे अंदर एंडोस्टियम है। बोन का मैट्रिक्स है, matrix is arranged in the form of layers which are called lamellae. Bone के सेल्स मैंने एनिमल टिश्यूज में पढ़ाए हुए हैं आपको, ऑस्टियोसाइट, ऑस्टियोब्लास्ट, ऑस्टियोक्लास्ट। जिन लोगों ने हैवर्शियन कैनाल वाला टॉपिक नहीं पढ़ा है, आप क्लास इलेवेंथ का एनिमल टिश्यूज का प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपको उसमें हैवर्शियन कैनाल्स का टॉपिक मिल जाएगा। आपको याद है यहां यह भी बताया था adjacent Haversian canals are interconnected by कौन सी कैनाल्स बताई थी। चलिए देखते हैं कितने बच्चे जवाब दे पाते हैं। हैवर्शियन कैनाल्स एडजेसेंट जो है उनको जोड़ती हुई कौन सी कैनाल्स होती हैं, देखते हैं सबसे पहले कौन जवाब देता है, बताइए जी। अनुष्का, पारस, अंशिका, दीपक, चिन्मय, तौसीफ, जिफ्रा, शुभम। वॉल्कमैन कैनाल युक्ता ने सबसे पहले कहा है, एंड शबनम खातून, शबनम खातून होगा, इन्होंने भी सही जवाब दिया है वॉल्कमैन कैनाल। संदीप का जवाब भी बिल्कुल सही है। Yukta right, your answer is correct, Volkmann canal, ये मैंने आपको बताया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, mammals के डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं। माउथ लार्ज है, रिलेटिवली स्मॉल है I mean, and it has movable lips also. <laughs> यहाँ पे इसीलिए आपको दिखाया गया है, भैंस जो है, जो आर्टियोडेक्टाइल्स अभी हम पढ़ेंगे जिसमें काउ, बफलो, शीप ये जानवर आते हैं, ये जुगाली करने वाले जानवर हम हिंदी में कहते हैं, दे आर रूमिनेंट्स। इनका स्टमक जो होता है रूमिनेंट्स का वो कॉम्प्लेक्स होता है, it is divided into chambers, rumen, reticulum, omasum, abomasum. Rumen और रेटिकुलम चैम्बर्स में याद करके देखिए, यहाँ पे cellulose digesting symbiotic micro organisms होते हैं। There is bacteria Ruminococcus and protozoan ciliate Entodinium caudatum. Cellulase enzyme बना करके वो उनके सेलुलोज को फर्मेंट कर देते हैं। तो ये जुगाली करने वाले जानवर कहलाते हैं रूमिनेंट्स, जिन्हें हम कह देते हैं कड च्यूइंग mammals. सारे mammals कड च्यूइंग नहीं है, रूमिनेंट्स का जिक्र करा मैंने यहाँ पे। सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं जी mammals में। टीथ एक बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है, इनमें ट्रू टीथ प्रेजेंट होते हैं। और mammals के जो दांत हैं बेटा जी, ये ध्यान रखिएगा, mammalian teeth they are thecodont. Thecodont दांत वो होते हैं which are embedded in the jaw sockets, right, मजबूत दांत हैं। mammalia के अलावा आप जानते हैं इस तरह के दांत कहां पाए जाते हैं? क्रोकोडिलिया ऑर्डर में, क्रोकोडाइल्स में भी थीकोडोंट डेंटिशन होता है। क्लियर है राजा बेटा? राइट जी, पुनीता, अभिनव, ऐश्वर्या, आगे बढ़े। आ, दांत जो है mammals में अलग अलग तरह के भी हैं, हेट्रोडोंट टीथ जिसे हम कह देते हैं। अलग अलग प्रकार के कैसे हैं? There are incisors, there are canines, premolars and molars. अलग अलग काम करने के लिए स्पेशलाइज्ड हैं, सो इसलिए हम इनको कह देते हैं कि दांत mammals के हेट्रोडोंट हैं। इंसीजर्स जो होते हैं they are specialised for cutting and biting. Canines piercing, किसी चीज की चीर फाड़ करने के लिए, कच्चा मांस खाने के लिए, ऑफेंस एंड डिफेंस, हमला करने के लिए भी हैं। प्रीमोलर्स और मोलर्स जिनको चीक टीथ कहते हैं, they are for crushing and grinding the food, right ji. Teeth एक इंपॉर्टेंट फीचर है mammals का, याद रखना। हेट्रोडोंट टीथ है और डायफायोडोंट है। डायफायोडोंट का मतलब होता है कि mammals के दांत जो हैं वो उनके जीवन काल में दो बार आते हैं, राइट। दो बार में कैसे? एक होते हैं टेम्परेरी टीथ और द मिल्क टीथ और द डेसिडोस टीथ। जैसे अगर हम ह्यूमंस की भी बात करें, जब एक बच्चा लगभग छह महीने का होता है उसके दांत आने शुरू हो जाते हैं। लगभग डेढ़ से दो साल का बच्चा जब होता है तो मिल्क टीथ आ चुके होते हैं, फिर दांत टूटने शुरू होते हैं। छह से बारह साल की उम्र के बीच में milk teeth they are replaced by permanent teeth. So we have two sets of teeth. Agreed? Right मेरे बच्चे? चलिए जी नेक्स्ट।
टंग है mammals में, टंग मोबाइल है एंड एलिमेंट्री कैनाल जो है उसकी एक्सटर्नल ओपनिंग एनस है, यहां पे क्लोएका नहीं है। जैसे हम birds में, रेप्टाइल्स में क्लोएका का जिक्र कर रहे थे ना कि एक कॉमन ओपनिंग होती है जिसके थ्रू अंडे भी देते हैं वो, और जिसके थ्रू अनडाइजेस्टेड फूड, यूरिन। अच्छा, कुछ mammals ऐसे हैं जिनमें क्लोएका है, उनको मोनोट्रीम्स कहते हैं, सिंगल ओपनिंग। मोनोट्रीमेटा मतलब सिंगल ओपनिंग। प्रोटोथीरियंस जो है ना, अंडे देने वाले mammals जो है, उनमें क्लोएका प्रेजेंट है। गैस्ट्रिक जूस में रेनिन एंजाइम होता है, भाई ये याद रखने वाली बात है। रेनिन एंजाइम जो होता है ये मिल्क प्रोटीन कैसीन को डाइजेस्ट करने के लिए, मिल्क जो है that is a diet for mammals produced by mammals. Mammalian female जो है वो बच्चों को जो है मिल्क देती है, फीड करती है बच्चे के जन्म के बाद। So milk is something which is for the mammals by the mammals. तो mammals में ही मिल्क को डाइजेस्ट करने वाला, मिल्क प्रोटीन कैसीन को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम रेनिन होता है गैस्ट्रिक जूस में। इसके अलावा मिल्क में एक शुगर पाई जाती है, आप जानते हैं milk sugar, that is lactose. तो लैक्टोज को ब्रेक करने के लिए इंटेस्टिनल जूस में लैक्टेस एंजाइम, ये भी mammals में होता है। बढ़ती उम्र के साथ ये दोनों एंजाइम्स कम होते जाते हैं, तो मिल्क जो है वो छोटे बच्चों के लिए ही डाइट होती है, समझे आप बात। सो लैक्टेस एंजाइम मेरे राजा बेटा एंड रेनिन एंजाइम जो है वो केवल mammals में पाया जाता है, रेनिन गैस्ट्रिक जूस में, और जो लैक्टेस होता है वो किसमें है, इंटेस्टिनल जूस में। क्लियर है, दोनों पॉइंट्स याद रहेंगे। रेस्पिरेटरी सिस्टम का जिक्र करते हैं। mammals में गैस एक्सचेंज कैसे होता है? भाई जमीन पे रह रहे हैं तो ऑब्वियसली लंग्स चाहिए होंगे। mammals के लंग्स बिल्कुल अच्छे से डेवलप्ड हैं और ब्रीदिंग में असिस्ट करने के लिए खास तरह के मसल्स भी होते हैं उनमें। एक तो डायफ्राम है, सबसे इंपॉर्टेंट मसल जिसका हम जिक्र करेंगे, और दूसरा रिब्स के साथ जुड़े हुए इंटरकॉस्टल मसल्स भी होते हैं। सो mammals में respiration occurs by lungs. Lungs are spongy, lungs are elastic. दो लंग्स होते हैं, right and left. Rib muscles and diaphragm play a role in breathing. Diaphragm को फ्रेनिक मसल भी कहते हैं। Diaphragm is also called phrenic muscle और मिडरिफ। ये स्केलेटल मसल है, वॉलंटरी मसल है। डायफ्राम है क्या? It is a dome shaped partition between thorax and abdomen. Diaphragm की up down up down movement अपने आप ब्रेन के मेडुला रीजन से रेगुलेटेड है और ब्रीदिंग हो रहा है उससे, राइट जी। Glottis is guarded by epiglottis. आप याद कीजिए एपिग्लॉटिस का फंक्शन क्या था कि जब हम खाना स्वेलो कर रहे हैं तो कहीं गलती से वो हमारी विंड पाइप में, ट्रैकिया में ना चला जाए। So epiglottis is a flap of elastic cartilage which covers glottis during swallowing. Vocal cords present हैं साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। यहां पे आप डायफ्राम का रोल क्लियरली देख पा रहे हैं। So diaphragm, it is a dome shaped muscular partition which is separating your chest region, thoracic region from the abdominal region. एक टेम्परेचर, सॉरी, एक प्रेशर ग्रेडियंट मेंटेन करके रखता है। अगर एक्सीडेंटली डायफ्राम रप्चर हो जाए, पंचर हो जाए, मान लीजिए किसी का रोड एक्सीडेंट हुआ, कोई रिब टूट के डायफ्राम में लग गई, तो इमीडिएट डेथ हो जाती है उससे, राइट मेरे बच्चे।
दीपक, तौसीफ, जिफ्रा, सचिन, सलमान, पूजा, मौसमी, हार्दिक, संदीप, आदित्य, रीटा, जयकरण, अल्फाज, शिवास, पारस, भरत, संदीप, सुमन, असरा, तनु, जयकरण, असरा, श्रीवास्तवा, श्रीवास्तवा, सचिन, जयकरण, सना, अर्घा, मेघा, प्रिया। ग्रेट जी। देखिए कितने बच्चों के नाम भी मुझे याद होते जा रहे हैं साथ साथ। That's really nice. Diaphragm का जिक्र कर रहे थे। Diaphragm is a muscular partition. ध्यान रखिएगा डायफ्राम स्केलेटल मसल है, वॉलंटरी मसल है, but it is regulated involuntarily by medulla region of the brain, right. सांस लेने के लिए हमें याद नहीं रखना पड़ता। अच्छा, वॉलंटरी कैसे है? अगर मैं आपसे कहूं कि अपना सांस रोक लीजिए, चाहे आप कुछ सेकंड के लिए रोकिए, तो इसका मतलब है सेरिब्रम से कमांड देके आप डायफ्राम की मूवमेंट को रोक सकते हैं ना, तो यानी वॉलंटरी हुआ। अगर वो इनवॉलंटरी होता तो आप उसे रोक कैसे सकते थे? डायफ्राम के होने के कारण एफिशिएंसी ऑफ ब्रीदिंग जो है वो बढ़ जाती है। क्लियर है जी? हार्ट का जिक्र करते हैं। देखिए धड़कता हुआ दिल आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे। mammals में हार्ट फोर चैम्बर्ड है। The same goes for birds also. Birds के केस में हमने देखा था heart is four chambered, mammals में four chambered. Complete separation of oxygenated and deoxygenated blood, right. और जो एडिशनल हार्ट चैम्बर्स हैं, there is no sinus venosus, there is no truncus arteriosus, completely four chambered heart, right जी। हार्ट जो है it supplies oxygenated blood to all parts of the body. Heart beat करता है, लेफ्ट एट्रियम के पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल को देता है और वो शरीर के सभी अंगों तक ब्लड को पहुंचाता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को। क्लियर है राजा बेटा? चलिए ब्लड का जिक्र करते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है आपके लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस लिए कहां से फ्रेम होगा? आरबीसीज जो होते हैं ना mammals के, they are circular, they are biconcave and they are without nucleus. RBCs में न्यूक्लियस नहीं है। It is not only nucleus, RBC में और भी ऑर्गेनल्स नहीं होती हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, जैसे कि गोल्जी। इतनी सारी ऑर्गेनल्स के एब्सेंट होने का फायदा ये होता है that there is enough space for carrying more and more haemoglobin, right. और, uh, आरबीसीज जो कैमल एंड लामा में ओवल होते हैं, सिर्फ शेप का फर्क होता है। Oval RBCs they can tolerate the osmotic, uh, strength in a better way. So camel बताया था ना, it can live without water for two weeks, दो हफ्ते तक। पूरी animal kingdom में mammals के आरबीसी सबसे छोटे हैं। So please remember this point that mammals have the smallest RBCs in the entire animal kingdom. और mammals में आपस में कंपेयर करें तो elephant has the largest RBCs and musk deer जो होता है, हिरन जो होता है, कस्तूरी हिरन, उसमें सबसे स्मॉलेस्ट आरबीसीज हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूं, in the entire animal kingdom mammals have smallest RBCs. आपको याद है कौन से एनिमल्स के मैंने लार्जेस्ट आरबीसीज बताए थे? Amphibians. Amphibians, salamander, Proteus and Amphiuma, they have largest RBCs. Then these animals, mammals have smallest. Mammals में आपस में कंपेयर करें तो elephant has largest and musk deer has smallest. ध्यान रखिएगा, आरबीसीज की इस बात को। आरबीसी का प्रोडक्शन जो है आप जानते हैं बोन मैरो में होता है, इराइथ्रोपोएसिस कहते हैं जिसे। आरबीसी का लाइफ स्पैन ह्यूमंस के केस में आप जानते हैं 120 डेज होता है। क्लियर है जी, राइट? संदीप, भरत, तौसीफ, अनुष्का, जसकरण, जमाल, विनीता। विनीता इररेलिवेंट, uh, सेंसलेस क्वेश्चंस मत पूछिए आप इस प्लेटफॉर्म पे, जो पढ़ाया जा रहा है उससे रिलेटेड बातें पूछिए। तौसीफ, मौसमी, आपकी आईडी अदरवाइज ब्लॉक कर दी जाएगी, आप दोबारा कभी लेक्चर अटेंड नहीं कर पाओगे। अनन्या, प्रेरणा, भरत, मोहिनी, क्लियर है जी, राइट मेरे बच्चे, आगे बढ़ सकते हैं। चलिए एक्सक्रीटरी सिस्टम का जिक्र करते हैं mammals में। हम देख रहे हैं vertebrates, हमने जब से पढ़ना शुरू किया है vertebrates के केस में एक्सक्रीशन इज बाय किडनीज। दो किडनीज है हमारी, राइट एंड लेफ्ट किडनी में थोड़े से पोजीशन में डिफरेंस होता है। हमने एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन जब पढ़ा था तो डिटेल में डिस्कस करा था कि किडनी के फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन्स होते हैं, कैसे नेफ्रॉन्स यूरिन बनाते हैं। Excretion and osmoregulation is by pair of kidneys. Excretion क्या है? Removal of harmful metabolic wastes. Osmoregulation, maintenance of constant water and ionic conditions. Major excretory product जो है वो यूरिया होता है। जो जानवर यूरिया एक्सक्रीट करते हैं that is ureotelic animals, and the mode of excretion is ureotelism. Urinary bladder present होता है इनमें और एक्सक्रीटरी फ्लूइड को यूरिन कहते हैं। क्लियर जी? यूरिन जो है बॉडी से, बॉडी फ्लूइड से प्लाज्मा के कंपैरिजन में ज्यादा कंसंट्रेटेड होता है। ठीक है अल्फाज जी, संदीप, मौसमी, निशांत, वंशिका, मुन्ना लाल, दीपक, अंकित कुमार, ट्विंकल, जेफ्रा। अंकित कितने ब्यूटीफुल रोजेस भेज रहे हैं जी, थैंक यू सो मच जी। डॉक्टर अफशान बेगम का कहना आप हमें हमेशा मेरा नाम स्किप कर देते हो। चलिए जी अफशान, अब आप नाराज मत होइए, आपने कहा तो आपका नाम भी हमने ले लिया, राइट। चलिए आगे बढ़े बेटा। नेक्स्ट, नर्वस सिस्टम, ब्रेन आपके सामने है। पूरी animal kingdom में हम देखें तो भाई mammals का ब्रेन तो ऑब्वियसली हाईली इवॉल्व्ड है, हाईली डेवलप्ड है। दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स जो होते हैं उनको जोड़ता हुआ there is a bundle of myelinated axons. याद है उसे क्या कहते थे? कॉर्पस कैलोसम और the hard body. Corpus callosum connects the two halves of the cerebrum. We have, अगर हम ह्यूमंस की बात करें, right cerebral hemisphere, there is a left cerebral hemisphere, दोनों आपस में कनेक्टेड हैं किससे? Bundles of myelinated axon, corpus callosum. Corpus callosum का ही दूसरा नाम हार्ड बॉडी भी होता है। ठीक है बेटा, ब्रेन हाईली डेवलप्ड है। सेरिब्रम एंड सेरिबेलम, सेरिबेलम किस लिए होता है? लिटिल ब्रेन भी कहते हैं। Cerebrum is the largest part of the brain which covers all other areas. Cerebellum जो पीछे वाला पार्ट है which is also called little brain, second largest part of the brain. Cerebellum balance and equilibrium बना करके रखता है। mammals में ऑप्टिक लोब्स जो होती हैं चार हैं, they are corpora quadrigemina, there are superior corpora, inferior corpora. याद कीजिए the optic lobes are concerned with reflexes also, visual reflexes, auditory reflexes. Brain के बारे में और ज्यादा जो जानना चाहते हैं आप क्लास इलेवेंथ में ह्यूमन फिजियोलॉजी का प्लेलिस्ट देख लीजिएगा बेटा।
वहां पे नर्वस सिस्टम पढ़ाते समय ब्रेन का स्ट्रक्चर डिटेल में डिस्कस किया गया है। और कितने पेयर है क्रेनियल नर्व्स के मेरे बच्चे? 12 pairs, right? All my राजा बेटा एंड राजा बेटियां, 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स हैं। हमने पढ़ा था कि रेप्टाइल्स, birds एंड mammals सब में 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स होते हैं। एंड क्रेनियल नर्व्स जो है वो भी आपको मैं डिटेल में पढ़ा चुका हूं नर्वस सिस्टम वाले टॉपिक में, राइट जी। क्लास 11th का प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं जिसमें आपको नर्वस सिस्टम में दिख जाएंगी क्रेनियल नर्व्स। मैंने आपको तरीके भी बताए थे क्रेनियल नर्व्स को याद रखने के, याद है आपको क्या बताया था मैंने? मैं हर बार बोलता हूं जब भी रेप्टाइल, बर्ड, मैमल पढ़ाई, मैंने सारी क्रेनियल नर्व्स के नाम आपको एक ही फ्लो में एक बार में बोले हैं, राइट। फिर से बोल के बता देता हूं। Olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal, accessory, hypoglossal. Some say money matters but my brother says big books matter more. मैंने ये भी आपको बताया था कि इससे क्या हम याद रखेंगे, सेंसरी कौन सी है, मोटर कौन सी है और मिक्स्ड कौन सी है। Some say money matters but my brother says big books matter more. Sequence में olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal, accessory, hypoglossal. So आप क्लास 11th में वो क्रेनियल नर्व्स वाला टॉपिक देख लीजिएगा, आपको मजा आ जाएगा, याद रखने के तरीके भी आपको पता चल जाएंगे, राइट मेरे बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नर्वस सिस्टम के बारे में बताया। आ देखो कितना खूबसूरत सा जानवर यहाँ पे मैंने खरगोश दिखाया आपको, कितना प्यारा लग रहा है। ये क्यों दिखाया मैंने, जरा इसका ईयर पिन्ना देखो भाई। खरगोश जो है वो अपने कान हिला लेता है ना। So there are many mammals which can move their ear pinna in the direction of sound. Humans, हम लोग अपना ईयर पिन्ना मूव नहीं कर सकते, relatively it is immobile. Why? Because जो पिन्ना के मसल्स होते हैं, auricular muscles of ear pinna are vestigial in humans. Some people can move their ear pinna, बड़ी बात नहीं है, कुछ लोग कर लेते हैं। इन जनरल ह्यूमंस जो है वो अपना ईयर पिन्ना मूव नहीं कर सकते हैं, ठीक है जी। शिवानी कह रही है मजा आ गया सर। हार्दिक कह रहे हैं सर साथ में याद भी हो गया है। Bharat that's wonderful, great. So इस पे लाइक्स बनते हैं ना आपकी तरफ से जबरदस्त से, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं करा वीडियो। अच्छा सुनो, सेंसरी सिस्टम की बात कर रहे हैं इधर हम। Eyes have movable eyelids. Eyelids जो है वो मूवेबल है mammals की, है ना। ईयर में external, middle and internal ear. External ear में ear pinna, external auditory canal, tympanic membrane. Middle ear में याद करके देखिए तीन छोटी छोटी हड्डियां हमने पढ़ी हैं, that is malleus, incus and stapes. Pinna का जिक्र कर रहे हैं यहाँ पे। Pinna is flap of yellow elastic cartilage. Ear pinna जो है that is a characteristic feature of mammals. Ear pinna जो है ज्यादातर mammals में प्रेजेंट है। कुछ mammals हैं जिनमें ईयर पिन्ना एब्सेंट होता है, जैसे एगलिंग mammals की बात करें या वेल्स, डॉल्फिन्स, इनमें ईयर पिन्ना नहीं होता है। हाथी में देखा ईयर पिन्ना कितना बड़ा होता है, हाथी अपने कान ऐसे ऐसे हिलाते रहते हैं बिकॉज उन्हें गर्मी बहुत ज्यादा लगती है। Their ear pinna is highly vascular, blood supply बहुत ज्यादा है, तो जब वो अपने कान हिलाते हैं ना तो वहां से हीट लॉस होता है। सो ईयर पिन्ना एलिफेंट्स में जो है थर्मो रेगुलेशन का काम भी करता है, राइट मेरे बच्चे। चलिए देखते हैं इधर। सो, मैंने लिखा है that many mammals can move their ear pinna in the direction of sound. जैसे डॉग्स में भी आपने देखा, हम कहते हैं ना एकदम से शोर कुत्ते अपने कान खड़े कर लेते हैं, ऐसे हम अपना कान ऐसा नहीं कर सकते हैं, राइट। सेंसरी सिस्टम में आगे देखते हैं जी। Middle ear has three bony ear ossicles, तीन छोटी छोटी हड्डियां हैं, malleus, incus and stapes. Malleus hammer shaped है, इंकस एनवल शेप्ड है एंड स्टेप्स जो है वो स्टिरप शेप्ड होती है। Internal ear has organ of Corti, the main sense organ for hearing. So ये जब हमने ह्यूमन सेंस ऑर्गन्स पढ़े थे, ईयर का स्ट्रक्चर मैंने डिटेल में ये सारी चीजें आपको बताई हुई हैं। फिलहाल हम animal kingdom में जनरल फीचर्स पढ़ रहे हैं mammals के, राइट, इसलिए मैं आपको ऑर्गन ऑफ कॉटाई और ये मेलियस इंकस स्टेप्स डिटेल में नहीं बता रहा, लेकिन आपसे जरूर कहूंगा कि क्लास इलेवेंथ का जो प्लेलिस्ट है आप जरूर देख लीजिएगा, उसमें आपको ये सब चीजें मिल जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, mammals के रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करते हैं। सेक्सेस सेपरेट है, मेल फीमेल मैमल अलग होते हैं with sexual dimorphism. Sexual dimorphism का मतलब है जब आप मेल और फीमेल को क्लियरली डिस्टिंग्विश कर सकते हैं on the basis of external features, उनको एक्सटर्नली देख करके आप पहचान पाएं और बता दें कि ये मेल मैमल है और ये फीमेल है, तो मतलब वो सेक्सुअली डायमॉर्फिक है। जैसे शेर और शेरनी को देख करके आप पहचान सकते हैं, हिरन और हिरनी को देख के, हाथी हथिनी, ऐसे ही सभी एनिमल्स में mammals की बात कर रहे हैं, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है कि जानवर को देख करके आप बता सकते हैं। क्लियर है राजा बेटा? राइट जी, चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पे भी शेर शेरनी वाली बात दिखाई थी। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का अगर हम जिक्र करें, ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ते समय हमने डिटेल में पढ़ा है कि mammals में in majority of the mammals the testes are extra abdominal, main body cavity से बाहर लोकेटेड होते हैं testes in a pouch like structure which is called scrotum. तो टेस्टीज जो है एक्स्ट्रा एब्डोमिनल है। ऐसा क्यों है, डिटेल में आपके साथ डिस्कस करा था। Sperm production, maturation, survival, storage, सारी बातें, नॉट ओनली प्रोडक्शन, रिपीट कर रहा हूं, sperm production, sperm storage, sperm maturation, sperm survival requires 2 to 3 degrees lower temperature than the core body temperature. तो स्क्रोटम में टेस्टिस होने के कारण एक फेवरेबल टेम्परेचर बना रहता है। स्क्रोटम में मैंने डार्टोस और क्रीमेस्टर मसल्स का जिक्र किया था, मैंने बताया था स्क्रोटम की वॉल में large number of sweat glands होते हैं, पेम्पिनीफॉर्म प्लेक्सस भी डिस्कस करा था। जो लोग देखना चाहें ये डिटेल में आप क्लास ट्वेल्थ में ह्यूमन रिप्रोडक्शन में जो हमारा लेक्चर है सेम चैनल पे आप प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, राइट जी। So majority of the mammals में राजा बेटा टेस्टिस जो होते हैं वो एक्स्ट्रा एब्डोमिनल है, लेकिन कुछ mammals ऐसे होते हैं जिनमें स्क्रोटम में नहीं होते हैं, राइट, वहां पे इंट्रा एब्डोमिनल है। प्रोटोथीरियंस मतलब अंडे देने वाले mammals, whales, dolphin, cetacea group में आते हैं, इनमें टेस्टिस जो है मेरे बेटा वो इंट्रा एब्डोमिनल है, that is they are located in the main body cavity. भाई अब ये कैसे हाई तापमान पे स्पर्म बना लेते हैं हम अभी तक नहीं समझ पाए हैं।
Mammals में मेल में कॉपुलेटरी ऑर्गन है, दैट इज पीनस, राइट जी। यूरिनोजेनाइटल डक्ट जो है यूरिथ्रा, यूरिथ्रा भी mammals में है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। Urethra it becomes a common duct for carrying urine as well as seminal fluid, तो इसलिए हम यूरिनोजेनाइटल डक्ट भी कह देते हैं। यूरिथ्रा के थ्रू जो है यूरिन भी पास आउट होता है और जो सेमिनल फ्लूइड है वो भी इजैकुलेट होता है, but at one time only one fluid can pass. Clear है जी? मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, राइट मेरे बच्चे। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम mammals का अगर हम जिक्र करें, दो ओवरीज होती हैं, ovaries are paired intra abdominal structures, ovaries intra abdominal है, ओवा बना रही हैं। मेल में तो मिलियंस में स्पर्म बन रहे हैं, ओवरी से ओवा का प्रोडक्शन लिमिटेड होता है। ओवरीज आर इंट्रा एब्डोमिनल सभी mammals में। Female mammal has clitoris, right, which is comparable to the penis of the male. Menstrual cycle होता है प्राइमेट mammals में एंड ईस्ट्रस साइकिल देखने को मिलता है नॉन प्राइमेट्स में। मतलब मैमेनियल फीमेल में रिप्रोडक्टिव साइकिल है। The primate females, humans, apes and monkeys, उनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल है एंड जो नॉन प्राइमेट्स हैं, cow, buffalo, sheep, goat, rat, cat वगैरह, इन सब में ईस्ट्रस साइकिल होता है। ईस्ट्रस एंड मेंस्ट्रुअल के डिफरेंसेस भी मैंने आपको बताए थे। ईस्ट्रस साइकिल में क्या होता है, that there is a heat period of the animal, the copulation is permitted by the female only during her heat period and uterine endometrium shed नहीं होता। कुछ स्पीशीज में शेड होता है, ज्यादातर में तो नहीं होता, it is absorbed within the body. Menstrual cycle में there is no such heat period, female is receptive to the male partner any time during the cycle और मेंस्ट्रुअल साइकिल में यूटेराइन एंडोमेट्रियम जो है वो शेड होता है और ब्लीडिंग फेज होता है। ईस्ट्रस मेंस्ट्रुअल के डिफरेंसेस हम पढ़ चुके हैं जब हमने रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा था। फर्टिलाइजेशन की बात करें अगर mammals में, ऑब्वियसली इनमें कॉपुलेशन होता है, male deposits the sperm inside the female reproductive tract, तो फर्टिलाइजेशन इंटरनल है। एग्स जो है, अगर ओवा की बात करें, बहुत नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ योक है, इनफैक्ट एलेसिथल कह देते हैं या माइक्रोलेसिथल एग्स, राइट। शेल नहीं होता है उनमें। Majority of the mammals are viviparous, they give birth to young ones. लेकिन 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 अंडे देने वाले mammals भी हैं। Prototherians are oviparous, that is they lay eggs. Prototherian में जो एग्जांपल आप जानते हैं, one is platypus, other is spiny ant eater. Clear है जी? बिल्कुल सही लिखा आपने भरत, हीट पीरियड का जिक्र हो रहा था। आ, सुमन, मैंने आपको ह्यूमन इवोल्यूशन पढ़ाते समय भी ईस्ट्रस साइकिल बताया था कि क्या एडवांटेजेस रही हैं replacement of oestrus cycle by menstrual cycle in the course of primate evolution. Menstrual cycle हो जाने के कारण ह्यूमंस के केस में परिवार बने। If the female is receptive to the male partner any time during the cycle, she is allowing the sexual relations, then the sexual needs of the male are satisfied from the same female. They can live together as a bond. The sperm which is he is giving to the female partner. अगर वो स्पर्म फर्टिलाइज हो जाता है ओवा के साथ और जो ऑफस्प्रिंग पैदा होता है मेल उसका पिता कहलाएगा। सो, परिवार बने, संबंध बने, इमोशंस बने ईस्ट्रस साइकिल के कारण आ, का रिप्लेसमेंट जब हुआ मेंस्ट्रुअल से। ये सारी चीजें मैंने ह्यूमन इवोल्यूशन में आपको बताई थी। देवब्रता कह रहे हैं यस सर, बिल्कुल बताई थी, राइट तौसीफ बेटा। चलिए ग्रेट, आगे बढ़ते हैं बच्चे। डेवलपमेंट का अगर हम जिक्र करें, development takes place in the uterus of the mother. Placenta बनता है, जो ट्रू प्लेसेंटल mammals हैं। प्लेसेंटा क्या है? जब बेबी डेवलप हो रहा है मदर के यूट्रस में, उसे ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन भी तो चाहिए। सो मैटरनल टिश्यूज और फीटल टिश्यूज मिल करके प्लेसेंटा बनाते हैं। Placenta, it is a temporary feto maternal connection which is formed during pregnancy. Placenta is the only tissue in the body which has cells from two different individuals of two different generations. Placenta एक ऐसा टिश्यू है जिसमें मैटरनल सेल्स भी हैं और फीटल सेल्स भी हैं, दोनों अलग-अलग इंडिविजुअल्स हैं, दोनों अलग-अलग जनरेशन के हैं। Placenta variety of functions perform करता है। प्लेसेंटा को हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं जब हमने ह्यूमन एम्ब्रियोलॉजी डिस्कस करा था। नाउ mammals के केस में एमनियन, एलेंटॉइस, कोरियन, ये एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स हैं। योक सैक बहुत ही रिडंडेंट रहता है बिकॉज योक की आवश्यकता नहीं रहती है। हालांकि योक सैक के फंक्शंस क्या हैं ये भी मैंने आपको बताया था। ब्लड सेल्स बनते हैं ना ह्यूमंस के केस में भी शुरुआत स्टेजेस में योक सैक में, राइट जी, ग्रेट। भरत कह रहे हैं nothing makes sense except in the light of evolution, right? In biology nothing makes sense except in the light of evolution. Dobzhansky का ये फेमस स्टेटमेंट है। mammals के केस में लैक्टेशन है। जो फीमेल मैमल है बच्चे के जन्म के बाद मैमरी ग्लैंड्स में से मिल्क रिलीज होता है। Prolactin hormone is required for milk production and oxytocin is required for the release of the milk. Mammals के केस में पेरेंटल केयर हाईली डेवलप्ड है और बच्चों का ख्याल रखा जाता है, उनका पालन पोषण किया जाता है। कई mammals में आप देखेंगे जैसे गाय का बछड़ा है, पैदा होने के कुछ समय बाद ही वो अपनी टांगों पे खड़ा हो जाता है, चलने भी लग जाता है। ह्यूमंस का बेबी जो है कितना हेल्पलेस है, है ना। Humans we are at the top most of the evolutionary tree, फिर भी human baby is so helpless. बच्चा पैदा होने के बाद कई महीनों तक उसकी इतनी केयर करनी पड़ती है जब तक वो उठ के चलने लगे और आगे बढ़ने लगे। इसका रीजन भी मैंने आपको बताया था कि ऐसा क्यों है, कि ह्यूमन बेबी इतना हेल्पलेस क्यों है, राइट। चलिए जी दीक्षा आगे बढ़े, राइट। नाउ जल्दी से हम class mammalia की छोटी सी ये ब्रीफली क्लासिफिकेशन जरूर देख लेते हैं। class mammalia दो सब क्लासेस में डिवाइडेड है, that is Prototheria and Theria. Theria जो है वो फर्दर डिवाइडेड है मेटाथीरिया एंड यूथीरिया में। सो, ये जो थीरिया की फर्दर इंफ्रा क्लासेस है, ये दोनों class mammalia की सब क्लासेस हैं। थीरिया की infra classes Metatheria and Eutheria है। प्रोटोथीरिया के अंदर राजा बेटा एक ऑर्डर पढ़ेंगे हम, Monotremata, single opening, monotremes आते हैं इनमें, राइट। मोनोट्रीम्स एग लेइंग mammals जो हैं। सो, इस वाले ग्रुप में प्रोटोथीरिया में आते हैं राजा बेटा, राजा बेटियाँ ऑल्सो, वरना नाराज हो जाएँगी। Egg laying mammals, duck bill platypus ornithorhynchus and spiny anteater that is Tachyglossus. Metatheria में ऑर्डर पढ़ेंगे मेरे राजा बेटा एंड राजा बेटियाँ मार्सुपियालिया, जिसमें पाउच्ड mammals आते हैं, कंगारू हो गया, ओपोसम हो गया। यूथीरिया में आते हैं बच्चे true placental mammals. True placental mammals में कोरियोएलेंटोइक प्लेसेंटा बनता है और इसके बहुत सारे ऑर्डर्स हैं यूथीरिया के। मैं ऑर्डर्स का नाम और उसकी एग्जांपल आपको जरूर बताऊँगा, राइट जी। चलिए, बच्चों को ना क्यूरियोसिटी हो रही है, सर आपने बताया नहीं why human baby is so helpless. थोड़ा सा तो मैं आपके दिमाग का भी चाहूँगा ना कि मंथन हो, राइट। थोड़ा सा आप अपने दिमाग से भी सोचें, कुछ चीजें गूगलिंग करें। प्रोटोथीरिया का जिक्र करते हैं। प्रोटोथीरियंस जो है राजा बेटा, इनको मोनोट्रीम्स भी कहते हैं। Why? Because they have a single opening which is called cloaca. Trema means opening and mono means single. इनमें क्लोएका प्रेजेंट है। ये प्रिमिटिव एग लेइंग mammals हैं, अंडे देने वाले हैं। ईयर पिन्ना नहीं होता, दांत नहीं होते हैं, राइट। सो इसमें क्या है, in case of echidna there are no teeth at any stage, but in case of duckbill platypus the young one has teeth but in adult they are replaced by a horny beak. बत्तख जैसी चोंच आ जाती है प्लेटिपस में और इसीलिए डक बिल प्लेटिपस कहते हैं। सेकेंडरी टूथलेस कंडीशन है। कॉर्पस कैलोसम इनमें नहीं होता, प्रोटोथीरियंस में कॉर्पस कैलोसम नहीं है, मार्सुपियल्स में पुअरली डेवलप्ड है और प्लेसेंटल mammals में हाईली डेवलप्ड है। Mammary glands are without nipples and the testes are intra abdominal. इनमें मैमरी ग्लैंड्स जो है विदाउट निपल्स है, so the young one can not suck the milk, young one has to lick the milk, right. Male echidna जो होता है that also has functional mammary glands, gynaecomastia कहते हैं उस सिचुएशन को, राइट जी। Gynaecomastia when the male also has functional mammary glands, किसके केस में? इकिडना में, राइट जी। यहां पे लिख देता हूं male echidna, the spiny ant eater, it has functional mammary glands. चलिए आगे बढ़े जी। नाउ आप पहचान पा रहे हैं, ये रहा इकिडना टैकीग्लॉसस जिसको कहते हैं स्पाइनी एंट ईटर, कैसे कांटे कांटे जैसे बाल लग रहे हैं इसके। प्रोटोथीरियंस को लिविंग फॉसिल्स भी कहा जाता है और कनेक्टिंग लिंक भी कहा जाता है बिटवीन रेप्टाइल एंड मैमल। ये बात इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये Australia and Tasmania near by islands में पाए जाते हैं ऑर्निथोरिंकस टैकीग्लॉसस। क्लियर है जी? दोनों नाम याद रखिएगा। ऑर्निथोरिंकस नाम एनसीईआरटी में दिया हुआ है। क्लियर है जी? राइट। भरत, संदीप, हैप्पी, रूही, युक्ता, सादिया जिलानी। <laughs> सादिया ने कहा था सर मेरा नाम लीजिए। हॉर्स का ऑर्डर कुलसुम अभी आ रहा है आगे, मैं अभी आपको ऑर्डर बता रहा हूं ना, उसमें आएगा। क्लासिफिकेशन ऑफ aves मैंने बताया था पिछली क्लास में, आर्कियोर्निथीज, नियोर्निथीज, इम्पीने, रेटिटे, कारिनेटे मैंने बताया है। ये देखिए मेटाथीरिया, आपका जाना पहचाना कंगारू। मेटाथीरिया में these are also called marsupials. Marsupials मतलब पाउच्ड mammals, फीमेल में पाउच होता है, मार्सुपियम होता है, और ये भी ऑस्ट्रेलिया एंड तस्मानिया में नियर बाय आइलैंड्स में पाए जाते हैं। अपोसम जो है नॉर्थ अमेरिका में भी है। इनमें प्रेगनेंसी पीरियड जो है, gestation period is very short but the lactation period is very long. कुछ कंगारू स्पीशीज में जेस्टेशन पीरियड सिर्फ 14 दिन का होता है। बच्चा जब उनका पैदा होता है that is very helpless, just of the size of honey bee. So mother के वेजाइना से बाहर आके the baby goes into the marsupium और द पाउच। वहां पे the baby feeds on the mammary glands, it can come out of the pouch, it can go inside the pouch. तो लैक्टेशन पीरियड जो है वो इनमें लंबा होता है, जेस्टेशन पीरियड, प्रेगनेंसी पीरियड इनमें छोटा होता है। कंगारू का जोलॉजिकल नेम याद रखिएगा मैक्रोपस, और पोसम के लिए याद रखिएगा डाइडेल्फिस, राइट जी, ठीक है। आगे बढ़े, यूथीरिया। यूथीरिया में आगे भाई ट्रू प्लेसेंटल mammals, ये आपका जाना पहचाना हाथी आप देख पा रहे हैं, एलिफस। हाथी की भी दो प्रजातियां हैं, हम जिक्र करेंगे, Asian elephant Elephas maximus and African elephant Loxodonta जिसे हम कहते हैं। जेस्टेशन पीरियड यूथीरियंस में लंबा होता है, ट्रू प्लेसेंटल mammals हैं। क्लियर है? अब मैं आपको इस यूथीरिया के राजा बेटा <laughs> अब आपको इस यूथीरिया के मैं ऑर्डर्स बता देता हूं, है ना, तो कोशिश करके याद कर लीजिएगा, बिकॉज, बिकॉज नीट एग्जाम में 2-3 साल पहले का पेपर उठा के देखिएगा बेटा, पूछा गया है, राइट जी, ये पूछा गया है। कुछ बच्चे कह रहे हैं जी लिविंग वर्ल्ड क्लासेस में फिनिश होगा। मंजीत कौर, कल क्लास इलेवेंथ का ही हमने नेक्स्ट चैप्टर लेना है, कौन सा वाला? लिविंग वर्ल्ड पढ़ लेते हैं ना, कल टेक्सोनॉमिकल एड्स पढ़ेंगे, herbarium, museums, then दो zoological parks, botanical gardens, कल खत्म हो जाएगा वो चैप्टर लिविंग वर्ल्ड वाला, राइट मेरे बच्चे। ऑर्डर्स, ऑर्डर देखिए, चलिए ऑर्डर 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 सुनो, यूथीरिया के ऑर्डर्स जो आपको याद रखना है, प्राइमेट्स या प्राइमेटा कह लीजिए, Perissodactyla, right, Artiodactyla, Proboscidea, Cetacea. Now Primata order में ह्यूमंस, एप्स, मंकीज। मंकी का जूलॉजिकल नेम मैकैक, याद रखना। जो जो एनसीईआरटी में जूलॉजिकल नेम दिए मैंने वही लिखे हैं आपके लिए, ज्यादा बोझ नहीं डाला है आप पे। पेरिसोडेक्टाइला में आता है हॉर्स, इक्वस जूलॉजिकल नेम है, zebra, ass, donkey, rhinoceros, tapir, one horn rhino, two horn rhino, अलग अलग वेराइटीज हैं। आर्टियोडेक्टाइला में camel, giraffe, cow, buffalo, sheep, goat, ये सब चीजें आर्टियोडेक्टाइला में जानवर जो है आते हैं। कैमल का जूलॉजिकल नेम एनसीईआरटी में है, याद रखेंगे।
प्रोबोसिडिया में प्रोबोसिस है जिनमें सूंड जो होती है, trunk, nose and upper lip are modified to form trunk. हाथी के कान जो है बहुत बड़े बड़े होते हैं, they can produce infrasonic sound, they communicate by infrasonic sound. Elephant का zoological name एलिफस है। Then सिटेसिया, पानी में रहने वाले एक्वेटिक mammals जो हैं, ब्लू व्हेल का zoological नेम दिया हुआ है बेलेनोप्टेरा, डॉल्फिन का याद रखिएगा डेल्फाइनस। सिटेसियंस जो है एक्वेटिक मैमल जो है, इनमें चमड़ी के नीचे मोटी फैट की लेयर है जो मैंने आपको बताई थी, that is blubber. बाल बहुत ही कम होते हैं इनके केस में और लंग्स के थ्रू ही सांस लेते हैं ये, पानी से ऊपर आके लंग्स में हवा भर के फिर नीचे जाना पड़ता है। और ऑर्डर्स जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, चिरोप्टेरा जिसमें कि बैट्स आते हैं, there are large fruit eating bats, frugivorous bats जो मेगा चिरोप्टेरा में है, there are small insectivorous bats like Rhinolophus, blood sucking bat like Desmodus, vampire bats. Carnivora order में फर्दर फैमिलीज भी होती हैं, फिसिपीडिया, पिनीपीडिया पर हमें फैमिलीज नहीं पढ़नी है। सो हमें ध्यान रखना है इसमें डॉग, लायन, टाइगर ये सब जानवर आएंगे। Dog, Canis, cat, Felis, Tigra, Panthera tigris, ऐसे ही पैंथेरा लियो भी है। रोडेंशिया और रोडेंट्स हैं। रैट का zoological name Rattus, mouse is Mus, guinea pig is Cavia. Lagomorpha में खरगोश आता है, रैबिट है और Oryctolagus, hare that is Lepus. Pika भी आता है इसमें, Ochotona, tailless rabbit found in Alaska. Edentata, Edentata it is, Edentata में टूथलेस mammals हैं जैसे कि स्लॉथ, राइट। देन इंसेक्टिवोरा में आते हैं मोल, श्रयू, हेजहॉग, राइट जी। इसके अलावा और भी ऑर्डर्स हैं जो आपको नहीं बताए गए यहाँ पे। फोलिडोटा है जिसमें पेंगोलिन आता है, डर्मोप्टेरा है, हायरेकॉइडिया है, टिब्यूली डेंटाटा है। आपके लिए थोड़ा सा कष्टदायक तो जरूर होगा, लेकिन बच्चे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जरूर कोशिश कीजिएगा कि आप इन ऑर्डर्स को याद कर लें। अगर हॉर्स का ऑर्डर पूछा जा सकता है, सो नो वंडर कभी एलिफेंट का ऑर्डर भी आपसे पूछ लें, है ना। सो कोई बहुत ज्यादा इसमें मेहनत नहीं लगेगी, जितनी मेहनत की जरूरत थी वो तो मैंने खुद ही कर दिया आपके लिए। बस ये नोट्स आपको मिल जाएंगे जैसे ही ये लेक्चर अपलोड होगा, आप देखेंगे नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगा, उसको क्लिक कीजिएगा, सारे के सारे नोट्स जो है वो आपको मिल जाएंगे राजा बेटा। चलिए, जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है अभी तक, प्लीज प्लीज ये गुनाह मत कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। हैशटैग NEETLIVEDAILY के साथ आप हमारे लेक्चर्स को सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं, लाइक एंड शेयर कीजिए, पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएंगे। ये हमारे सिस्टर चैनल्स हैं इंजीनियरिंग के लिए unacademy jee and 11th 12th के लिए अनअकैडमी फाउंडेशन। class 11th के टॉपिक्स आपको पढ़ाए जाते हैं Monday, Tuesday and Wednesday. Class 12th के टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं फ्राइडे, सैटरडेज एंड संडेज को। जो लोग प्लस पे मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, सचिन लाइव कोड यूज करेंगे, you will be getting 10% off in the total fee, plus आपको इंडिया की बेहतरीन टीम से पढ़ने का मौका मिलेगा। चाहे आप 1 ईयर सब्सक्रिप्शन लें, चाहे 2 ईयर, चाहे 3 मंथ, चाहे 6 मंथ, कोड सेम रहेगा। Coming up next is fluid mechanics Bernoulli's theorem. So कहीं जाइएगा मत। चिन्मय, संगीता, बुशरा, तौसीफ, अनुष्का, मेघा, फैजान, चंदन, रूही, हैप्पी। आपके all time favourite Mahendra Baahubali sir आ रहे हैं फ्लूइड मैकेनिक्स का एक और बेहतरीन टॉपिक लेकर के आगे, दैट इज बर्नौलीज थ्योरम। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार, गॉड ब्लेस यू। कमेंट जरूर कीजिएगा यूट्यूब पे, मैं आपके कमेंट्स का जवाब दूंगा। Bye bye.